हेलो मेडिक्स, तो आज Apgar score के बारे में समझते हैं कि ये क्या होता है और ये कब कब किया जाता है। तो Apgar score एक तरह की जांच होती है जो कि नवजात शिशु की जन्म के तुरंत बाद की जाती है। ये एक मिनट और पाँच मिनट पे जांच होती है। एक मिनट पे जो हम जांच करते हैं उसमें हम देखते हैं कि पूरा जन्म का जो प्रोसेस था वो बच्चे ने कितने अच्छे से सहन किया है। और पाँच मिनट के पे जो हम जांच कर रहे हैं उसमें हम देखते हैं कि बच्चा बाहरी वातावरण के साथ कितने अच्छे से घुल मिल रहा है, उसे कितने अच्छे से सहन कर रहा है। अगर एक मिनट और पाँच मिनट पे की गई जांच में बच्चे की स्थिति सामान्य नहीं होती तो ये जांच हम दोबारा से रिपीट करते हैं। Apgar score doctor Virginia Apgar ने बनाया था 1952 में। Apgar score में पांच अलग अलग क्राइटेरिया की जांच की जाती है, पांच अलग अलग जांचें की जाती है बच्चे की, जिसके अंदर सबसे पहले बच्चा कैसा दिख रहा है, उसकी धड़कन कैसी चल रही है, उसके रिफ्लेक्सेस कैसे हैं, उसकी एक्टिविटी कैसी है और उसकी सांस लेने की गति कैसी है, इन सब की जांच की जाती है। हर एक क्राइटेरिया को, हर एक जांच को जीरो, एक या दो नंबर दिए जाते हैं उसकी कंडीशन देख और उसके बेसिस पे हम टोटल स्कोरिंग करते हैं। अब मैं एक एक जांच का बताऊंगी कि कैसे हम उसको देखेंगे और फिर कैसे उसको नंबर दिए जाएंगे। जैसे आप सबसे पहले देखेंगे बच्चे की अपीयरेंस, बच्चा दिख कैसा रहा है। तो अगर बच्चा पिंक है और एकदम उसका रंग एकदम ठीक है तो उसको हम दो नंबर देंगे। अगर बच्चे के हाथ और पैर थोड़े नीले हैं तो हम उसको एक नंबर देंगे और अगर बच्चा पूरा नीला है तो उसको जीरो नंबर देंगे। वहीं दूसरी जांच हम करते हैं बच्चे की धड़कन की। अगर बच्चे की धड़कन सौ से ज्यादा है तो हम उसे दो नंबर देंगे। वहीं अगर बच्चे की धड़कन सौ से कम है तो उसे हम एक नंबर देंगे और बच्चे की अगर धड़कन ही नहीं है तो उसे जीरो नंबर देंगे। फिर हम बच्चे के रिफ्लेक्सेस चेक करते हैं कि बच्चे को अगर हम थोड़ा सा पेन कर रहे हैं तो बच्चा उसको कैसे रिएक्ट कर रहा है। अगर बच्चा रो रहा है, स्नीज कर रहा है या जहां हम उसको पिंच कर रहे हैं, पेन कर रहे हैं, वहां से अपना हाथ पैर खींच रहा है तो उसे हम दो नंबर देंगे। अगर सिर्फ और सिर्फ चेहरे पे उसके मूवमेंट्स दिखाई दे रही हैं, सिर्फ पेन कर रहे हैं तो हाथ पैर नहीं हिला रहा, सिर्फ चेहरे पे मूवमेंट है तो उसे हम एक नंबर देंगे। और अगर बिल्कुल कोई मूवमेंट नहीं है तो उसे हम जीरो नंबर देंगे। अब हम बच्चे की एक्टिविटी चेक करते हैं, जिसे हम मसल टोन भी बोलते हैं। इस जांच में अगर बच्चा अच्छे से अपने हाथ पैर हिला रहा है, रोते हुए जैसे बच्चे करते हैं ना, अगर वैसे कर रहा है तो उसको हम दो नंबर देंगे। अगर बच्चा एकदम सुस्त पड़ा हुआ है और हल्की फुल्की मूवमेंट सिर्फ कर रहा है हाथों पैरों की तो उसे हम एक नंबर देंगे। और अगर बच्चे के अंदर बिल्कुल ही कोई मूवमेंट नहीं है तो उस कंडीशन में हम उसको जीरो स्कोरिंग करेंगे, जीरो मार्क्स देंगे। अब हम देखेंगे कि बच्चे की सांस लेने की गति कैसी है। तो अगर बच्चा बहुत अच्छे से रोते हुए अच्छे से सांस ले रहा है तो उसको हम टू स्कोरिंग करेंगे, दो नंबर देंगे।
और अगर बच्चा थोड़ा सुस्त है, हल्के हल्के रो रहा है, अच्छे से सांस नहीं ले रहा है, तो उसको हम वन स्कोरिंग करेंगे, वन नंबर देंगे। और अगर बच्चा बिल्कुल ही सांस नहीं ले रहा है और एकदम सुस्त है बच्चा, तो उसको हम ज़ीरो स्कोरिंग करेंगे। अब इन पांचों जांचों में हम बच्चे को जितने जितने नंबर मिले होंगे सबको जोड़ देंगे और देखेंगे उसका टोटल स्कोर कितना है। अब समझते हैं कि इस स्कोर से पीडियाट्रिशियन को या डॉक्टर को क्या मदद मिलती है। तो सबसे पहले अगर बच्चे का टोटल स्कोर सात और दस के बीच में आया, इसका मतलब बच्चा एकदम हेल्दी है। वहीं अगर स्कोर चार और छह के बीच में आया है, इसका मतलब बच्चे को सांस लेने में सहायता की जरूरत है। उसके लिए हम सक्शनिंग कर सकते हैं अगर कुछ बच्चे की सांस की नली में फंसा हुआ है, बच्चे को ऑक्सीजन सपोर्ट दे सकते हैं और बच्चे को थोड़ा स्टिमुलेट कर सकते हैं ताकि वो सांस अच्छे से ले। और अगर बच्चे का स्कोर तीन या तीन से कम आया है, इसका मतलब उसको तुरंत रिससिटेशन की जरूरत है, जिसमें बैग एंड मास्क का भी सहारा लिया जा सकता है। बच्चा जब एक बार स्टेबलाइज हो जाएगा तो दोबारा उसकी Apgar score से जांच की जा सकती है कि बच्चा कितना प्रोग्रेस कर रहा है, अब उसकी कंडीशन में कितना सुधार आ रहा है। मोटे मोटे तौर पे आप ये समझ सकते हैं कि Apgar score में अगर बच्चे का स्कोर सेवन से ज्यादा आ रहा है, इसका मतलब बच्चा नॉर्मल है, और अगर सात के नीचे आ रहा है तो इसका मतलब बच्चे को मेडिकल अटेंशन की या मेडिकल हेल्प की जरूरत है।
Thank you for watching. For more videos, please do like and subscribe to this channel.